हेलो दोस्तो आपको देने वाला हूँ A2Z सिरप के बारे में पूरी जानकारी दोस्तो इस सिरप में मल्ती मिनरल और मल्ती विटामिन है जो आपके बीतर पोसक ततों की कमी को पूरा करते हैं साथ ही इसमें एंटी ओक्सिडेंट है जिससे आपकी इम्म्यूनिटी मजबूत होती है तो आएए दोस्तो जानते हैं कि ये सिरप किस परकार से एफेक्टिव है आपकी बोडी के लिए और क्या है इसके साइड इफेक्ट्स दोस्तो आज कल की भागदोडबरी लाइप इस्टैल के कारण हम इस परकार की डाइट नहीं ले पाते जो मिनरल और विटामिन की कमी को पूरा कर सके इसलिए दोस्तो इस परकार के सप्लिमेंट हमारी हेल्थ को बनाए रखने के लिए बहुत ही सहायक है दोस्तो इस जिरब के अगर फाइदों की बात करें तो इसका सबसे पर्मुग फाइदा यही है कि यह हमारे सरीर में पोस्तक तत्व की कमी को पूरा करती है पर्मुग रूप से दोस्तो बात करें तो इसमें है विटामिन B1, B2, B3, B6, राइबोफलाविन, विटामिन C, विटामिन E, विटामिन D, जिंक, मेगनेशियम, सेलेनियम, केल्सियम, सहित आवसे एक सारे मिनरल और विटामिन है इसलिए दोस्तो ये आपके भीतर खून की कमी को दूर करती है, कमजोरी को दूर करती है, ठकावट को दूर करती है, आपके बाल और इसकीन हेल्दी बने रहते है, साथ ही साथ मस्तिस्क की कारे पढ़ना ले भी सुचारू बनी रहती है तो दोस्तों ये सिरब उन लोगों के लिए विशेश उपयोगी है जिन में पौसक ततों की कमी बनी रहती है क्योंकि दोस्तों अधिकांस लोग डाइट में प्रोटीन, फैट और कार्बोहाइडिड को ही ले पाते है हेल्दी डाइट नहीं होने के कारण मिनरल और विटामिन की कमी रह जाती है दोस्तों ऐसे में ये दवा उन लोगों के लिए बहुत ही कारगर है दोस्तों कुछ मामलों में इस शिरब के साइड एफेक्ट्स भी हो सकते हैं जैसे भूक में कमी, मतली, कमजोरी, अधिक नीन दाना, कौश्टी पेशन, पेट खराब रहना, गैस, सूजन और बेचेनी होना इसकीन में खुजली और डिप्रेशन जैसी समस्या होना लेकिन दोस्तों इस परकार के साइड एफेक्ट्स बहुती कम मामलों में देखे जाते हैं अगर आपको इस परकार के लक्सन दिखे तो आप डॉक्टर से संपक जरूर करें दोस्तों अमीद करता हूँ कि आपको अमारे दोरा दी गई जानकारी अच्छी लगी होगी हमसे जुड़े रहने के लिए आप अमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेडिसिन समंदी और स्वास्ते समंदी जानकारी हम आप तक पहुंचा सकें